दोस्तों यहाँ पर फाइनली Xiaomi HyperOS 1.0 का अपडेट यहाँ पर रोल आउट कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख लीजिए, इसका बिल्ड नंबर है 1.0.1.0 और इसका अपडेट का साइज़ मिलता है आपको 1.2 जीबी। और दोस्तों ये अपडेट आपको देखने को मिलता है Poco X4 Pro 5G के अंदर और Redmi Note 11 Pro Plus 5G के अंदर। तो दोस्तों दोनों ही डिवाइस मैं आपको बता देता हूँ, दोनों ही डिवाइस सेम है, चाहे आपके पास Redmi का Note 11 Pro Plus 5G हो या आपके पास Poco X4 Pro 5G हो, तो दोनों ही डिवाइस सेम है और दोनों ही सेम टू सेम अपडेट आपको देखने को मिल जाते हैं इन दोनों डिवाइस के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पर आज हम दोनों डिवाइस की बात करते हैं क्योंकि दोस्तों दोनों ही डिवाइस सेम है और same to same update roll out किए जाते हैं दोनों ही डिवाइस में। ठीक है, तो यहाँ पर चेंज लॉग की अगर हम बात करें तो पूरा चेंज लॉग है, सिक्योरिटी पैच इसके अंदर मार्च का मिलता है पुराना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, और यहाँ पर ये अपडेट के अंदर आपको कोई भी एंड्रॉयड 14 का सपोर्ट नहीं मिलता है, अपडेट आपको एंड्रॉयड 13 पर ही बेस्ड देखने को मिलता है, कोई भी इन फ़ोन्स के अंदर आपको एंड्रॉयड 14 का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। और दोस्तों इन्फॉर्मेशन इसकी मैंने Telegram Channel पर दे दी थी, ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको अपडेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती रहे Telegram Channel पर। दोनों टेलीग्राम के चैनल के लिंक आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको अपडेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो ये आपको अपडेट मिल जाता है। ठीक है, तो जल्दी से जाइए अपडेट कर लीजिए, सभी यूजर्स को आज अपडेट रोल आउट किए कर दिया गया है फिर से। तो अगर हम चेंज के चेंजेस की बात करें इसके अंदर आपको पता ही है कंट्रोल सेंटर मिल जाता है न्यू, जो कि काफ़ी अच्छा कंट्रोल सेंटर है, स्मूथ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एनिमेशंस आपको भर भर के मिलते हैं। और जो कि इसकी मेन हाईलाइटिंग फीचर मैं आपको बताता हूँ, जो कि आपको पता है कि लॉक स्क्रीन जो कि इफेक्ट्स के साथ में मिलती है। और दोस्तों आप मुझे कमेंट में बता दिए कि आपको ये थर्ड वाला ऑप्शन मिला है मैगजीन वाला या नहीं मिला है, क्योंकि मेरे पास तो ये डिवाइस नहीं है, मेरे पास तो दूसरा डिवाइस है। तो ये फिर भी मैं आपको फीचर इसके बता ही देता हूँ क्योंकि सारे फीचर तो सेम ही आपको देखने को मिलते हैं हाइपर ओएस के, पर आपको ये वाला फीचर मिलता है या नहीं मिलता है डेप्थ इफेक्ट वाला, तो मुझे आप कमेंट में ज़रूर बता दीजिए। ठीक है, क्योंकि मुझे ये फीचर अच्छा लगता है, क्योंकि ये फीचर आपको एंड्रॉयड 14 में ही मिलता है, एंड्रॉयड 13 में नहीं मिलता है। ठीक है, तो ये फीचर आपको पता ही है बहुत ज़बरदस्त, और भी बहुत सारे फीचर्स है, एनिमेशंस पर काफ़ी ज़्यादा काम किया है, मूव इफेक्ट वाला ऑप्शन मिल जाता है, तो बहुत सारे एनिमेशंस हैं। ठीक है, तो इसकी मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ फीचर्स की, आप जाके देख सकते हैं, चैनल पर अवेलेबल है कौन कौन से इसके अंदर न्यू न्यू फीचर्स आए हैं, तो आप जाके वीडियो भी देख लीजिए। तो दोस्तों फाइनली अपडेट मिल चुका है। और दोस्तों अगर आपको अभी भी अपडेट शो नहीं हो रहा है, अभी तक नहीं मिला है, तो दोस्तों आपको 10 से 15 दिन के अंदर मिल जाएगा। वैसे दोस्तों सारा यूजर्स को ही अपडेट देखने को मिल चुका है। तो दोस्तों ये छोटी सी वीडियो थी, अगर वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिए। Thank you.